राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वा बंधों संस्कार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज बुद्धवार के दिन मैं आपके लिलाई हूँ गनेश्ची की कथा बंधों बुद्धवार गनेश्ची का दिन माना जाता है बुद्धवार के दिन गनेश्ची की जितनी पुजा अर्चना की जाए तो गनेश्ची प्रसन होते हैं और अपने भक्तों के सभी काम शिक्र बना देते हैं बंधों बुद्धवार के दिन हर मनुष्चे को गनेश्ची को दो लड़ू और दूर्वा चड़ानी चाहिए बंधों यदि आप ऐसा कतते हैं तो गनेश्ची आपका हर काम शिक्र बनाएंगे गनेश्ची बुद्धी को देने वाले और रिधी सिद्धी देने वाले हैं गनेश्ची बिगड़े हुए कामों को बनाने वाले हैं यदि आपके काम नहीं बन पा रहे हैं और आपके कामों में रुकावते आ रही हैं तो आप भी गनेश्ची को मनाएं गनेश ची को बुद्धवार के दिन दो लड़ू दूरवा दक्षना सही चढ़ाएं और गनेश ची की इस कथा को सुनें बंधों यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरे सुनें सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै गनेश भगवान की जरूर लिखें बोलो गनेश भगवान की जै हो भगवान शिव ने विश्णू को शोडश उपचार युक्त गनपती पूजन की विधी बताई तब भगवान विश्णू ने गनेश ची की सो दिव्य वर्षो तक उपासना की उनके घोर तब से प्रसन होकर गजानन साक्षात प्रगट हुए और बोले मैं तुहारे तब से प्रसन हूँ बोलो क्या जहाते हो विश्णू जी बोले मधु कैटब नाम असुर अतिप्रबल हो गए है अतैव उनके वद का उपाय कीजिए श्रीक नेश्ची ने कहा बैकुंठनात यदि आपने पहले ही मेरा पूजन किया होता तो अब तक असुर प्रास्त भी हो गए होते विश्णू जी बोले गजानन मुझे आपका प्रभाव विदित नहीं था अब आप पही कीजिए जिससे मैं उन असुरों का वद करने में सफल हो सकूँ हे नात इसके साथ ही मुझे अपनी अनन्य एवं दुरलब भक्ती भी प्रदान करें भगवान विश्णू की प्रातना संकर गजानन ने कहा ऐसा ही होगा रमानात आपके हाथ उन असुरों का अतिशिक्र वद होगा इस से चतुरानन का भे भी दूर हो जाएगा और आपको महान यश्ट की प्राप्ती होगी हे विश्णू अब आपके करें में कोई विघन नहीं आएगा वर देकर भगवान गजानन अंतर ध्यान हो गए और भगवान विश्णू महा से लोटकर अपने स्थान पर जहां उन्होंने दोनों असुरों को युद्ध के लिए तयार देखा त्रीलो की नाथ को वहां आया देखकर उनकी और छपटते हुए वे असुर बोले तुम बड़े डरपोख हो विश्णू जी हसे और उन्होंने युद्ध करके शिगर ही मदुकैटप का वद्ध कर दिय जहां उन्होंने भगवान गजानन की अरादना की थी वहस्थान सिध छेत्र के नाम से प्रसिध हो गया शी सूची बोले हे रिश्यों महारिशु भिगू ने सौम कांद को गनेश चरित्र का वर्नन करते हुए राजा भीम का गृतान्द भी बताया वे बोले राजन भीम पुर्पुर का राजा था उसकी पती व्रता पत्नी का नाम चारू हासिनी था उसका दामपत्य जिवन सुक से वैतीत हो रहा था क्रिंतु व्रधा अवस्था की और अगरसन होने पर भी संतान ना होने का दुख उन्हें पीडित करता था राजा ने राज्य अपने मित्र के आश्रम में पहुंचा तो महारिशी ने उसकी ओर देखा और पूछा तुम कौन हो और यहां किस उदेश्य से आये हो राजा बोला प्रभो विधर्व देश का राजा हूं कॉंडिन ने पुर मेरी रायधानी है मेरा नाम भीम है मेरी व्रिद अवस्ता आ पहुंच कि मुझ जैसे करतब विनिष्ट एमम धर्मग के विक्ति को भी इस दुर्भाग्य की प्राप्ति क्यों हुई महारिशी ने कहा राजन पुर्व जनम में तुमने भगवान गजानन का अपमान किया था फलस्वरूप इस जनम में निसंतान हो यदि उन्हें प्रसंद कर लो तो तुम्हें अब भी सुनतान सुक से वन्चित नहीं रहना पड़ेगा राजा ने पुर्व जनम के व्रितांत की जिग्यासा व्यक्त की तो महारिशी विश्वामित्र बोले महाराज तुम्हारे कुल में बहुत पहले भीम नाम का एक अन्य प्रतापी राजा हुआ था उ उसके श्रीर से दुर्गंद आती थी माता पिता ने उसका नाम दक्ष रखा अनेक प्रयासों के बाद भी उस बालक की मुकता और बधित्ता वा विकलांगता दूर नहीं हुई है राजन किसी ने राजा को प्रामश दिया कि यदि बालक अपनी माता के साथ तीर धाटन करे तो संभव है कि इसके रोग दूर हो जाएं परमर्श अनुसार राजा के आदेश से रानी अपने पुत्र को लेकर तीर धाटन को चल पड़ी मार्ग में चोरों ने उसे लूट लिया यहां तक कि उसके पास जीवन यापन के लिए भी धन नहीं रहा तब उसने एक शिव मं मंदिर में शरनली और बालक को वहीं छोड़कर भिक्षा मांगने है तू एक गाउं में गई पीछे से उस मंदिर में एक धर्मग्य ब्राहमन आया उसके श्रीर के सपर्ष मात्र से वह बालक निरोगी हो गया रानी शिवाले में लोटी तो अपने पुत्र को सुंदर और न गनेश्ची का उपासक था बाद में उसने रानी को भी गनेश्ची की उपासना का उपदेश दिया अब माता और पुत्र दोनों ने भगवान गजानन की उपासना की तो प्रसन होकर गनेश्ची ने स्वपन में कहा कि तुम मेरे परमभक्त महारिशी मुद्गल के पास कि वो दोनों मुद्गल के आश्रम की खोज में काफी समय तक जंगलों में भटकते रहे तब बाद में एक दिन उन्हें वे आश्रम मिला महा महारिशी मुद्गल को उन्होंने अपना सब बृतान सुनाया तो महारिशी ने शीक गनेश के एक काक्षरी मंत्र गम के अनुष्ठान का उपदेश दिया बंधों गम शबत बहुत ही अधिक शक्तिशाली है यदि आप भी भगवान शीक गनेशी के गम शबत का बार बार जब करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी मनो कामना पूरी ना हो सो बंधों गनेश उस्सव के दिनों में ही गम शबत का अधिक से अधिक उच्चारन करें राजा भीम ने जिग्यासा व्यक्त की महमुने आपके शिमुक से यह चरित्र सुनकर मैं अश्चरे चकित हूँ एक ब्रहामन के श्रीर का स्पर्ष कर बहने वाली वायुक के स्पर्ष मात्र से यह बालक रोग रहित और सुन्दर कैसे हो गया विश्वा मित्र बोले राजन इसमें अश्चरे कैसा भगवान गजानन चाहें तो किसी भी निमित से अभिष्ट प्रदान कर सकते हैं सुनो एक समय की बात है सिंधू देश के एक पल्ली नामक गाम में एक धनिक वहष्य रहता था उसका नाम कल्यान था उसकी पत्ने का नाम इंदू मती और पुत्र का नाम बल्लाल था एक दिन वेश्य पुत्र अपने मित्रों के साथ वन में गया वहाँ उन लोगों ने एक ऐसी शिला देखी जिस पर कोई मूर्ति सी अंकित थी उन्होंने उसे गनेश्वर नाम देकर पूजन अरंब किया और सब ने मिलकर वहाँ एक मंड़ बना कर सब मनाया उस दिन से अपने सब मित्रों के साथ वह वेश्य पुत्र रात दिन वही रहकर गनेश्ची की उपासना करने लगा जब वे घर नहीं पहुँचे तो माता पिता को चिंता होना स्वभाविक था वे उन्हें ढूनते हुए उस जंगल में आए और सब बालकों को उपासना आदी में लगे देखकर उनके माता पिता आदी ने कल्यान से कहा कल्यान तुम्हारे पुत्र ने हमारे बालकों को भी पागल बना दिया है जो अरन्य में पड़ी हुई शिला का पूजन अराधन कर रही है इसलिए तुम अपने पुत्र को रोको अन्यथा हमें उसके साथ कठोरता का वैभार करना पड़ेगा यह सुनकर कल्यान ने उस मंडब को गिरा दिया और अपने पुत्र को मानने लगा उसने उस गने शिला को उठा कर दूर फैंका और सब बालकों को वहां से भगा दिया महारिश्वी विश्वा मित्र बोले है राजन इस से वैश्य पुत्र वल्लाल को मानसिक पिड़ा हुई उसने पिता से हाथ जोड कर निवेदन किया पिता जी आप भले ही मुझे दंडित करें लेकिन उन सरवात्मा भगवान गनाध्यक्ष का अपमान ना करें वे अपने भक्तों के सभी विग्नों का हरन करने वाले वा कल्यान कारी देव है उनके समान अन्य कोई बड़ा देव नहीं है वेश्य ने क्रोधा वेश में कहा मूरक इस पत्थर को सरवात्मा कहता है देखूंगा तेरा गनाध्यक्ष तेरे विग्नों को किस प्रकार दूर करता है कल्यान अपने पुत्र को एक पेड़ से द्रिड़ता पुर्वक बांद कर बोला अब भी अपने भूल सविकार कर ले और गनेश की भक्ती छोड़ कर अपने कारे में लग जा किन्तु पुत्र ने पिता की बास स्विकार नहीं की वह उसे गाली देता हुआ चला गया बालक को अपने पिता की निश्ठुरता पर क्रोध आ गया और उसने पिता को शाप देडा ला तुमने मुझे इस निज्जन वन में अकेला ही निद्यता पुरवक पांद कर छोड़ दिया है फलस्वरूप तुम बहरे गुंगे अंधे और विकलांग होगे काफी समय वेतीत होने वावरिक्ष से बंधा रहने के कारण बालक ठक गया रसी के बंधन उसके कोमल अंगों में चुब गए इस से अत्यंत पीडित होकर वेह भगवान गजा नन को पुकारने लगा और अंत में उनकी और से भी निराश हो गया तो उसने आतमगात करने का निश्चे किया वेह वरिक्ष से ही सिर्फ ओडने लगा वेह बालक पीडा और निराशा के कारण रोता हुआ बोला विगनेश आपके भगत पर ऐसा महान संकट है और आप सुनते ही नहीं पता नहीं आप कहीं हैं भी या नहीं यदि हैं तो फिर आते क्यों नहीं तभी उसने देखा कि सामने से एक ब्राहमन आ रहा है उसने तुरंत बालक के बंधन खोले और सिर पर हाथ फेरते हुए कहा बस तुम्हारी पुकार सुनते ही तो मैं यहां आ गया हूँ तुमने पिता को जो शाप दिया है वह सत्य होगा और यह स्थान तुम्हारे नाम पर बल्लाल विनायक के नाम से प्रसिद हो जाएगा इधर कल्यान का शरीर उसी समय से रोग गरस्त हो गया उससे दुरगंद आने लगी वह बहरा गुंगा विकलांग हो गया उसकी दशा देखकर पत्नी को बहुत दुख हुआ वह पत्र को देखने के लिए अरन्य में गई तो वहाँ उसे गनिश्वर के पूजन में लगा देखा इससे उसके मन में बड़ी प्रसंता हुई उसने पत्र से कहा कि पत्र यह तो तु बड़ा शुब कारे कर रहा है प्रन्तु तेरे पिता की दशा बहुत दैनिय हो गई है उन्हें भी चल कर देख ले वस माता पिता की आज्या मानना भी पुत्र का परम करतव्य है बल्लाल ने उसी प्रकार शांती पुर्वक बैठे रहकर कहा माता सनसारिक माता पिता तो अनित्य है यथार्त माता पिता तो भगवान का निश्वर ही है जिन की मैने शरन ली है इन भगवान का निरादर करने के कारण पिता जी की ऐसी दशाप प्राप्त हुई है उनकी सेवा करना तुम्हारा भी तो करतव्य है क्योंकि पत्नी के लिए पती की सेवा ही सर्वोप्री है माता ने कहा पुत्र अपने जनम दाता पिता को शाप से विमुक्त कर दो मैं तुमसे विनाई करते हूँ यह सुनकर बलाल ने कहा माता मैं तो अब कुछ भी नहीं कर सकता अगले जनम में तुमें एक राजा की महरानी बनोगी किन्तु तुम्हारा पुत्र गुंगा बहरा विकलांग और दुरगंध युक्त होगा उसके कारण तुम्हारा पती उस पुत्र के साथ तुम्हें भी घर से निकाल देगा फिर एक शीवाले में एक गनपती भगत ब्रहामन के सपर से तुम्हारे दक्ष नामक पुत्र का श्रीर निरोग और सुन्दर हो जाएगा हे राजन यह समस्त घटना चक्र उसी वानी के अनुसार घटित हुआ था बोलो श्री गनेश ची भगवान की जए राधे राधे जए श्री कृष्णा बंधू यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेर भी जरूर करें धन्यवाद